punjabi chicken की बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार ग्रेवी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको अगर चिकन की ग्रेवी झटपट से कम टाइम में और सिंपल तरीके से बनाना है तो इस punjabi chicken की ग्रेवी को ज़रूर ट्राई करें। तो रेसिपी हम बनाएंगे साढ़े बारह सौ ग्राम चिकन के साथ, जिसके मैंने थोड़े बड़े बड़े पीसेस लिए हुए हैं। चिकन को मैंने वॉश कर लिया है, स्ट्रेनर में रख के इसका सारा पानी निकाल लिया है। इसे एक बोल में डालेंगे। चिकन को मैरिनेट करने के लिए इसमें डालेंगे एक कप दही। दही को बहुत अच्छी तरह से हमें फेंट कर डालना है। आधा चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर, नमक डेढ़ चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ और सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। चिकन को फ्रिज में मैरिनेट होने के लिए रख दीजिए, फ्रिज में कम से कम एक घंटे के लिए। अब इस punjabi chicken की ग्रेवी को हम बनाएंगे सरसों के तेल में। तो मैंने तीन बड़े चम्मच तेल ले लिया है कढ़ाई में। सरसों के तेल को हाई फ्लेम पर धुआं आने तक पहले पका लेते हैं। इसके बाद फ्लेम को लो कर देंगे और खड़े मसालों में डालेंगे एक चम्मच जीरा, छह हरी इलायची, एक चम्मच काली मिर्च, दो स्टार फूल, दो काली बड़ी इलायची, चार से पाँच लौंग और एक तीखी वाली सूखी लाल मिर्च है। हरी इलायची और काली बड़ी इलायची को खोल कर डाल लेंगे। खड़े मसालों को आधे मिनट के लिए गरम तेल में पक जाने देना है। इसके बाद हमें इसमें डालना है पंद्रह से बीस लहसुन की कलियां, दो इंच का अदरक का टुकड़ा चॉप करके डालते हैं। प्याज भी डाल लेना है इसमें। चार मीडियम साइज की प्याज है जिसे मैंने मोटा मोटा चॉप कर लिया है। तो अब प्याज डाल के गरम तेल में अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं। प्याज ज़्यादा है, तेल कम है, इसलिए हम ढक्कन लगा देंगे और प्याज को तेल में पक जाने देते हैं एकदम लो फ्लेम पर सात से आठ मिनट के लिए। इसके बाद जब हम ढक्कन हटाएंगे तो हमें प्याज और मसालों को ठंडा हो जाने देना है और फिर इस मसाले को डाल लेंगे ग्राइंडिंग जार में। थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं इसमें और इस मसाले का अच्छा सा एक पेस्ट बना लेते हैं। तो मसाला रेडी हो गया है ग्रेवी के लिए। अब इसी कढ़ाई में फिर से हम सरसों का तेल डाल लेते हैं एक चौथाई कप। तो तेल को फिर से धुआं आने तक हाई फ्लेम पर गरम करेंगे और इसे लो फ्लेम पर लाकर इसमें डालेंगे दो से तीन तेज़पत्ता। मसाला डाल लेते हैं जो हमने रेडी किया हुआ है और मसाले को अब हमें अच्छी तरह से भूनना है। मसाले की इतनी अच्छी भुनाई करना है कि सारा पानी मसाले से सूखने लगे और तेल बहुत ही अच्छी तरह से सेपरेट हो जाए। तो आप देख सकते हैं प्याज का कलर एकदम गहरा हो गया है। अब आगे हम इसमें डालेंगे एक कप टमाटर का पेस्ट। ये चार से पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट है। टमाटर के साथ ही पाउडर मसालों में डालना है दो चम्मच धनिया का पाउडर, एक बड़ा चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर और एक चम्मच डाल लेते हैं तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर। मसाले के हिसाब का नमक डालेंगे आधा चम्मच। पाउडर मसालों को सारे मसालों के साथ मिक्स करते हैं और मीडियम फ्लेम पर इसकी हमें भुनाई करना है। भूनना है इतना कि फिर से सारा तेल सेपरेट होने लगे। तो मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है, तेल भी सेपरेट हो गया है। अब मैरिनेट किया हुआ सारा चिकन हम इसमें डाल देंगे। मैरिनेट किए हुए चिकन को डालकर मसालों के साथ पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं।
हाई फ्लेम पर इसे मिक्स करेंगे, चिकन मसालों के साथ मिक्स हो जाए और हल्का सा इस पर सफ़ेद रंग चढ़ने लगे। इसके बाद हमें डाल देना है पानी। चिकन का अपना पानी भी छूटने वाला है, इसलिए हम थोड़ा कम पानी डालेंगे। मैं इसमें करीब डेढ़ कप पानी डाल रही हूँ। पानी डालकर चिकन और मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब ढक्कन लगाना है, ढक कर इस ग्रेवी को हमें पकाना है कम से कम 20 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। चिकन अच्छी तरह से मसालों के साथ पक जाए, इसके बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। ग्रेवी अच्छी तरह से पक चुकी है, रोगन भी आप देखें सारा ऊपर आ चुका है। बस अब थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डाल लेते हैं। एक बार मीडियम फ्लेम पर ये चिकन की ग्रेवी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को बंद कर देंगे। punjabi Chicken Masala बनकर रेडी हो गया है। चिकन की ग्रेवी बहुत टेस्टी बनती है, बनाना भी इसे बेहद सिंपल है। चावल, रोटी, पराठा या फिर अपनी मनचाही साइड डिश के साथ ये मज़ेदार मसालेदार punjabi chicken gravy को आप सर्व कर लीजिए। Afghani anda टिक्का मसाला की बहुत ही क्रीमी, डिलिशियस और मज़ेदार सी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। रेसिपी को हम आठ उबले हुए अंडों के साथ बनाएँगे। अंडों को हम इस तरह से काट लेंगे। तीन से चार टुकड़ों में अंडों को काट कर रेडी रख लेते हैं। अब एक अंडे की सफ़ेदी मैंने ले ली है। इतनी सफ़ेदी अंडों की कोटिंग के लिए बराबर होगी। इसमें डालना है एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करना है। तो अंडों के लिए कोटिंग बनकर रेडी हो गई है। अब पैन में थोड़ा सा तेल डाल लेते हैं। अंडों को ये मिक्सचर में कोट कर लेंगे और अंडे के स्लाइसेस यहाँ पर रख लेते हैं। सारे अंडों के टुकड़ों को रखने के बाद हमें इन्हें फ्राई करना है एक तरफ से मीडियम फ्लेम पर। अच्छा सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए एक तरफ से, इसके बाद हम इसे पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई कर लेते हैं। तो ये सारे अंडे फ्राई होकर रेडी हो गए हैं। इन्हें हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब मसाला बनाने के लिए पैन में लेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज मोटी चॉप की हुई। प्याज को मीडियम फ्लेम पर हल्का सा पका लेना है ताकि इसके लच्छे छूट जाए और हल्की सी नरम हो जाए। इसके बाद हम डालेंगे इसमें पंद्रह से बीस लहसुन की कलियां, पंद्रह से बीस है काजू के दाने, हरी मिर्च है दो से तीन और एक इंच का अदरक का टुकड़ा है। फिर से सारी चीज़ों को मैंने मीडियम फ्लेम पर मिक्स कर लिया है। अब लास्ट में इसमें डालेंगे मुट्ठी भर धनिया के पत्ते डंडियों के साथ। एक बार मिक्सिंग करने के बाद हमें ढक्कन लगा लेना है और लो फ्लेम पर इस मसाले को हम पक जाने देते हैं बस पाँच मिनट के लिए। ढक्कन हटाएँगे, मसाले को ठंडा करने के बाद इसे ग्राइंडिंग जार में डाल देते हैं। थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे इसमें ताकि ये मसाला अच्छी तरह से पिस जाए।
तो ग्रेवी के लिए ये मसाला बनकर रेडी हो गया है। अब ग्रेवी बनाने के लिए पैन में तीन बड़े चम्मच तेल लेंगे, छः से सात डालेंगे हरी इलायची और छः से सात है लौंग। लौंग हरी इलायची को पका लेते हैं तेल में ताकि इसका फ्लेवर रिलीज हो जाए। इसके बाद जो मसाला हमने बनाया हुआ है ये सारा इसमें डाल देते हैं। मसाले को तेल में मिक्स कर लेंगे और फिर हमें इसमें पाउडर मसालों में डालना है एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच है ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच है काली मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच है गरम मसाले का पाउडर। थोड़ी सी डालेंगे कसूरी मेथी। नमक मसाले के हिसाब का ऐड कर लेते हैं इसमें। पाउडर मसालों को हरे मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसकी हमें भुनाई करना है। हल्का हल्का सा जब आप देखें कि तेल सेपरेट होने लगा है, इस टाइम पर हम फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप दही अच्छी तरह से फेंटा हुआ। अब दही की मिक्सिंग हमें मसालों के साथ कर लेनी है एकदम लो फ्लेम पर ताकि दही फटे नहीं। जैसे ही दही मिक्स हो जाए मसालों के साथ, थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर लेंगे। जितनी पतली हमें ग्रेवी चाहिए बस उस हिसाब का इसमें पानी डाल लेते हैं। फिर से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे, ढक्कन लगा देते हैं। ढककर इस मसाले को पकने देते हैं ताकि मसालों का कच्चापन सारा निकल जाए। तो पाँच मिनट के लिए मैंने मसालों को लो फ्लेम पर पका लिया है। ढक्कन हटाने के बाद इसमें डालेंगे एक चौथाई कप फ्रेश क्रीम। घर के दूध की मलाई भी आप डाल सकते हैं। फ्रेश क्रीम को बस मसालों के साथ मिक्स करेंगे, ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे। अब जो अंडा टिक्का हमने फ्राई करके रेडी रखा हुआ है ये सारा इसमें डाल लेते हैं। अंडा टिक्का को सारे मसालों के साथ मिक्स करने के बाद बस दो मिनट के लिए इसे मसालों के साथ ढककर पका लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। ढक्कन हटा लेते हैं, फ्लेम को बंद कर देंगे। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डाल लेते हैं इसे गार्निश करने के लिए। बस अब ये चटपटा मज़ेदार मलाईदार Afghani anda टिक्का मसाला बनकर रेडी हो गया है। नाश्ते में ये मज़ेदार रेसिपी को बना सकते हैं या फिर मेन कोर्स में इसे लच्छा पराठा, तंदूरी रोटी या बटर नान के साथ सर्व कर लीजिए। बहुत मज़ा आ जाएगा इसे खाने में। tandoori chicken masala की रेसिपी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। दावत है आपके घर में या अपनों के लिए कुछ शानदार बनाना है तो tandoori chicken masala की ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो इस रेसिपी को हम बनाने वाले हैं चार लेग पीसेस के साथ। लेग पीसेस पर हम इस तरह से कट्स लगा लेंगे। ये कट्स हम थोड़े गहरे लगाते हैं। अब चिकन को मैरिनेट करने के लिए इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बड़ा चम्मच मैं ले रही हूँ चिकन टिक्का मसाला। टिक्का मसाला की जगह आप चाहें तो चिकन तंदूरी मसाला भी ले सकते हैं, कोई भी अच्छे ब्रांड का। आधा चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर, एक चम्मच डाल लेते हैं नमक, आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ लेते हैं। एक चुटकी रेड फूड कलर को मैंने एक चम्मच पानी में मिक्स कर लिया है, इसे यहाँ पर डाल देते हैं। इससे बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा चिकन के ऊपर। आप चाहें तो फूड कलर को स्किप भी कर सकते हैं। अब मसालों को अच्छी तरह से चिकन के ऊपर हम लगा लेते हैं। चिकन को मैरिनेट करने के लिए रख देते हैं मिनिमम दो घंटों के लिए फ्रिज में। टाइम है अगर आपके पास ज़्यादा तो आप इसे ओवरनाइट भी मैरिनेट कर सकते हैं।
अब ग्रेवी बनाने के लिए 400 ग्राम हम लेते हैं गाढ़ा दही। इसमें डालेंगे एक टमाटर बारीक चॉप किया हुआ, एक चम्मच डालेंगे हरी मिर्चों का पेस्ट या फिर आप दो मिर्चों को बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच डाल लेते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। एक चम्मच डालेंगे इसमें ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच है धनिया का पाउडर, आधा चम्मच डाल लेते हैं कुटी हुई लाल मिर्च, आधा चम्मच है काली मिर्चों का पाउडर, एक चम्मच डाल लेते हैं कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ चिकन टिक्का मसाला। नमक आधा चम्मच इसमें डाल लेंगे। सारी चीज़ों को हमें अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ग्रेवी के लिए हमारा मसाला बनकर रेडी हो गया है। चिकन की तरफ आते हैं। चिकन को हमें पकाना है तो पैन में हमें डाल लेना है चार से पाँच बड़े चम्मच तेल। फ्लेम को हाई रखेंगे और इस तरह से हम लेग पीसेस को यहाँ पर डाल लेते हैं। हाई फ्लेम पर लेग पीसेस को हमें फ्राई करना है। एक तरफ अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, इसके बाद पलट कर हम ये लेग पीसेस को दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेते हैं। अलट पलट करते हुए चिकन के लेग पीसेस को हमें फ्राई कर लेना है। तो अब बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है चिकन के ऊपर। चिकन के लेग पीसेस को हम एक साइड कर लेते हैं। जो साइड पर तेल है इसमें हम डाल लेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप की हुई। प्याज को तेल में चलाते हुए पकाएंगे। हल्का सा प्याज पर गोल्डन कलर आ जाए, इसके बाद हम चिकन के साथ प्याज को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। फ्लेम को लो कर लेंगे और ग्रेवी का जो मसाला हमने बनाया हुआ है ये सारा हम चिकन के ऊपर डाल देते हैं। मसाला डालने के बाद चिकन को ग्रेवी के साथ हमें मिक्स कर लेना है। चिकन मिक्स हो जाए इसके बाद हम ढक्कन लगा देंगे और चिकन के लेग पीसेस को ग्रेवी के साथ हमें पक जाने देना है 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पर। chicken gravy में पककर अच्छी तरह से नर्म हो जाए, इसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते इस पर डाल लेंगे। कोयले का धुआं भी इसमें देना है हमें, तो जलते हुए कोयले पर थोड़ा सा घी या तेल डालकर ढक्कन लगा देंगे। 10 मिनट के लिए इसे इसी तरह से छोड़ देते हैं। चिकन में अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आ जाए, इसके बाद ढक्कन हटा लेते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी tandoori chicken masala बनकर रेडी हो गया है। ग्रेवी वाली रेसिपी है ये। इस चटपटे मज़ेदार चिकन तंदूरी मसाला को आप रोटी, पराठा, नान, लच्छा पराठा या फिर पुलाव के साथ सर्व कर लीजिए। चिकन की चटपटी स्टार्टर की रेसिपी, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्रिस्पी चिकन की रेसिपी जो बनाने में बहुत ही सिंपल है और फटाफट से बन भी जाती है। तो रेसिपी को हम बनाएंगे आधा किलो बोनलेस चिकन के साथ। मैंने लेग पीसेस के बोनलेस लिए हैं जो बड़े ही जूसी और टेंडर रहेंगे। आप चाहें तो चिकन ब्रेस्ट पीस के बोनलेस भी ले सकते हैं। तो इन्हें हम इस तरह से पतले लंबे पीसेस में काट कर रेडी रखते हैं। ये आधा किलो बोनलेस चिकन को हम बोल में डाल लेंगे। चिकन को मैरिनेट करने के लिए इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच डालेंगे सोया सॉस, एक चम्मच डालेंगे वाइट विनेगर। विनेगर की जगह आप चाहें तो नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच है काली मिर्चों का पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच नमक। एक अंडे की सिर्फ सफ़ेदी हम ऐड करेंगे। Chicken ज़्यादा है तो आप पूरा अंडा ऐड कर लीजिए। Chicken की कोटिंग के लिए हम डालेंगे आधा कप मैदा और एक चौथाई कप डाल लेते हैं कॉर्नफ्लावर। सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। अब Chicken को और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल कोई भी आप ले सकते हैं। एक चौथाई चम्मच इसमें बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा ऐड कर लीजिए। इससे Chicken बहुत ही क्रिस्पी बनकर रेडी होगा। फिर से एक बार सारी चीज़ों को मिक्स करना है। Chicken को ढक देंगे और इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट कर लेते हैं। Chicken को मैरिनेट करने के बाद हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो तेल को मैंने गरम कर लिया है मीडियम फ्लेम पर। Chicken के एक एक स्ट्रिप्स इस तरह से उठाकर हम गरम तेल में डाल देंगे। दो से तीन मिनट के लिए Chicken को इसी तरह से पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर। फिर हम इसे पलट लेते हैं। दूसरी तरफ से भी अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, इसके बाद हम Chicken को अलट पलट करते हुए हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए और पका लेते हैं। लास्ट में हाई फ्लेम पर पकाने से Chicken में ज़्यादा तेल अब्जॉर्ब नहीं होगा। तो अब सारे Chicken के पीसेस इसी तरह से फ्राई करके हम निकाल लेंगे। Chicken बनकर रेडी हो गया है। अब Chicken के लिए एक चटपटी कोटिंग बनाना है, जिसके लिए हम आधा कप पहले पानी लेंगे। इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर को पानी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब बाकी के सॉसेस डालना है, जिसमें जाएगा एक चम्मच सोया सॉस, दो बड़े चम्मच डाल लेते हैं टोमेटो सॉस, एक चौथाई कप इसमें शेजवान सॉस डाल लेना है, एक बड़ा चम्मच डालेंगे रेड चिली सॉस, एक चम्मच मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ। रेस्टोरेंट्स में कलर ऐड किया जाता है, घर पर आप अगर ये रेसिपी बना रहे हैं तो बस कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर ऐड कर लीजिए। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। सॉस हमारा बनकर रेडी हो गया है। इसे साइड में रखेंगे। अब एक पैन में डाल लेंगे दो बड़े चम्मच तेल। मीडियम फ्लेम पर तेल गरम करके हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच बारीक चॉप किया हुआ लहसुन, एक बड़ा चम्मच बारीक चॉप की हुई अदरक डालते हैं और एक छोटा चम्मच बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च डालेंगे। सारी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर बस आधे मिनट के लिए हमें चलाते हुए पका लेना है। अब आधा कप प्याज को मैंने इस तरह से मोटा मोटा काट कर ले लिया है। इसी तरह से कटी हुई शिमला मिर्च भी ले लेते हैं आधा कप। साथ ही इसके डाल लेना है आधा चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, थोड़ा सा नमक भी डाल देते हैं। अब मीडियम फ्लेम पर प्याज और शिमला मिर्च को चलाते हुए पकाना है। हल्की सी ये नर्म हो जाए, इसके बाद हमें इसमें डाल देना है सॉस जो हमने रेडी किया हुआ है। कॉर्नफ्लावर है सॉस में, इसलिए हम इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। अच्छा सा इसमें उबाल आ जाए, इसका कच्चापन चला जाए, इसके बाद हम इसमें फ्राई किया हुआ सारा Chicken ऐड कर लेते हैं। Chicken डालने के बाद फ्लेम को हम हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर Chicken को हमें ये सॉस के साथ कोट करते जाना है। Chicken को ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे क्रिस्पी ही रहने देंगे। जब आप देखें कि Chicken पर सारा सॉस कोट हो चुका है, बस इस टाइम पर हम फ्लेम बंद कर देंगे। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए हरी प्याज के पत्ते ऐड करके इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं।
बस अब गर्मा गर्म क्रिस्पी चिकन को सर्व कर लेते हैं। इस क्रिस्पी चिकन को सर्व करने के लिए आपको कोई चटनी या सॉसेस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चटपटे क्रिस्पी चिकन को बस आप इसी तरह से सर्व कर लीजिए।